ये मेरे सेकंड चैनल का ग्राफ है तीन सौ पैंसठ दिन का। तीन सौ पैंसठ दिन में मेरे चैनल पर अराउंड 6 मिलियन के आसपास व्यूज मिले हैं। इस ग्राफ को आप ध्यान से देखोगे तो नोटिस कर पाओगे फर्स्ट दिनों में इस चैनल पर बहुत ही अच्छे व्यूज आते थे, डेली एक लाख से लेकर दो लाख तक व्यूज आते थे। बट आप ग्राफ में चेक कर सकते हो कि बीच बीच में चैनल डेड हो गया था, व्यूज ही नहीं आ रहे थे। आप बोल सकते हो ये चैनल फ्रीज हो गया था। ऐसा नहीं था कि ये चैनल हमेशा के लिए फ्रीज हो गया था। इस चैनल पर मैंने कुछ ट्रिक यूज करा जिसके कारण ये चैनल फिर से ग्रो होने लगा और इस चैनल पर लाखों में व्यूज आने लगे। आप बोल सकती हो ये channel unfreeze हो गया। तो आज इस वाले वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपका YouTube channel freeze क्यों होता है। अगर गलती से आपका चैनल फ्रीज हो भी गया है तो उसे अनफ्रीज कैसे करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखना, मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपका चैनल फ्रीज हो भी गया है तो क्या आपको न्यू चैनल क्रिएट करना चाहिए या फिर आपको अपने फ्रीज चैनल पर ही काम करना चाहिए। YouTube channel freeze होने के दो रीजन होते हैं। फर्स्ट रीजन है मिक्स कंटेंट। कुछ लोग यूट्यूब पर आते हैं गेमिंग करने के लिए, बट उनको बाद में पता चलता है कि गेमिंग मेरे से नहीं होगा, ब्लॉगिंग कर लूंगा। वो ब्लॉगिंग में कूद पड़ते हैं बट उनसे ब्लॉगिंग भी नहीं होता। अब आपके चैनल पर ब्लॉगिंग वीडियो भी हो चुका है और गेमिंग वीडियो भी हो चुका है। यूट्यूब कंफ्यूज हो जाता है आपका वीडियो किस ऑडियंस के पास रिकमेंडेड करना है, गेमिंग में इंटरेस्टेड ऑडियंस के पास या ब्लॉगिंग में इंटरेस्टेड ऑडियंस के पास। कुछ समय के बाद यूट्यूब आपकी वीडियो को रिकमेंडेड करना बंद कर देता है, जिसके कारण आपका चैनल डेड हो जाता है, यानी आपका चैनल फ्रीज हो जाता है। तो आप अपने चैनल पर मिक्स कंटेंट अपलोड करने का गलत कदम कभी भी ना उठाना, सपने में भी नहीं। आप गेमिंग करना चाहते हो तो गेमिंग ही करो, आपका चैनल ग्रो हो या ना हो, बट आपको गेमिंग फील्ड से रिलेटेड बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। चैनल फ्रीज होने का सेकंड रीजन है इनएक्टिव। मेरा सेकंड चैनल इसीलिए फ्रीज हुआ क्योंकि मैं अपने चैनल पर एक मंथ से अनएक्टिव था। वन मंथ बाद जब मैंने अपने चैनल पर वीडियो अपलोड किया तो मेरी वीडियो पर व्यूज नहीं आया। पहले मेरे चैनल पर पर वीडियो पर अस्सी हजार से लेके नब्बे हजार तक व्यूज आते थे, बट इस बार सिर्फ आठ सौ व्यूज आए, चैनल फ्रीज हो चुका था। आप कितना भी बिजी हो बट आपको अपने चैनल को टाइम देना पड़ेगा। कम से कम सात दिन में एक वीडियो अपलोड करना पड़ेगा, तभी आपका चैनल सेफ रहेगा, नहीं तो फ्रीज हो जाएगा। ऐसा नहीं था कि मेरा चैनल हमेशा के लिए फ्रीज हो गया था, मैंने अपने चैनल को अनफ्रीज भी किया। channel unfreeze करने के लिए आपको पहले से थोड़ा सा ज्यादा सा मेहनत करना पड़ता है, पहले से आपको बेटर कंटेंट बनाना पड़ता है और आपको डेली वीडियो अपलोड करना होता है। आप बेटर कंटेंट बनाते हो और रेगुलर वीडियो अपलोड करते हो तो आपका चैनल दस या पंद्रह दिनों में अनफ्रीज हो जाएगा और आपके चैनल पर पहले जैसे व्यूज आने लगेंगे। मैंने भी अपने चैनल पर ऐसा ही किया, मुझे दस पंद्रह दिन तक थोड़ा थोड़ा व्यूज आया, एक हजार, दो हजार, तीन हजार, बट बारह दिन के बाद अच्छा खासा व्यूज आने लगा मेरे चैनल पर, सत्तर हजार, अस्सी हजार, नब्बे हजार। पहले जितना आता था उतना ही व्यूज आने लगा। मैं बहुत ही हैप्पी हुआ। कुछ लोगों का डाउट होता है चैनल फ्रीज होने के बाद एक नया चैनल क्रिएट करना चाहिए या फ्रीज चैनल पर ही काम करना चाहिए। तो देखो, मैंने जो बताया है उसे ट्राई करते हो तो आपका चैनल दस या पंद्रह दिनों में अनफ्रीज हो जाएगा। बट आप फिर भी एक नया चैनल क्रिएट करना चाहते हो तो कर सकते हो। आप अपने फ्रीज चैनल से जो भी आपने कुछ सीखा हो वो आप अपने न्यू चैनल पर अप्लाई करते हो तो आपका न्यू चैनल बहुत ही फास्ट ग्रो हो सकता है। देखो चैनल ऑटोमेटिक फ्रीज नहीं होता, हम कुछ ना कुछ गलती करते हैं जिसके कारण हमारा चैनल फ्रीज हो जाता है। उसे फिक्स करने के लिए हमको पहले से और भी ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है, तब जाके channel unfreeze होता है। मेरा चैनल फ्रीज तो हुआ था, दोगुनी मेहनत कर कर मैंने अपने चैनल को अनफ्रीज भी कर लिया। चैनल फ्रीज परमानेंट नहीं होता, अगर आप मेहनत करोगे तो भाई फिक्स हो जाता है। तो यही था आज का वीडियो, और आपको वीडियो कैसा लगा और अगर आपको कुछ डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं जरूर आपको रिप्लाई करूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, बाय।